हवे हम यह उन्नीस में हैम चंदा चाहिए समारो के समापन की और बढ़ रहे हैं मैं प्रफेसर अजीत ठाक्वसाब से और यह सत्र जो विशोच संगोष्ठी काता है इसको हम समाप्त करते हैं और मैं निवेदन करूंगा क्योंकि हम बीच में ब्रेक नहीं रखते हैं क्योंकि समय काफी बीच चुका है और हमें समापन की और भी बढ़ना है यह समापन नहीं होता है क्योंकि यह अगले साल होने वाली गतिविदी है इसलिए हम इसको स्थगित करते हैं आने साल फिर से 20 मा हम समारो होगा तो हम फिलहाल अभी इनको स्थगित करने की लिए अमन्तित करते हैं प्रोफेसर अजीद भाई ठाकोर को और विभाग के अध्यक्ष राठवा साब को इस समारो को हम यहीं पर स्थगित करेंगे आने साले साल फिर से इसको काडियानवित करेंगे तो इसलिए हम इनको समापन नहीं कहते हैं स्थगित करना करते हैं तो मैं आमन्तित करता हूं प्रोफेसर अजीद भाई ठाकोर को और प्रोफेसर डिवी राठवा साब मैं निवेदन करूंगा वहिशाली बेन पटेल को कि वो प्रफेसर अजीत बई ठाकोर साब को संमानीत करे कि पुलता कि वो प्रफेसर अजीत बड़ाय। तो मैं सपना बेन से निवेदन करूँगा कि वो अजीद भाई को संद्मानीत करें और समय को देखते हुए मैं ज्यादा कुछ बात न करते हुए मैं विभाग के अद्यक्ष डॉक्र डीवी राठवा साब से कहूंगा कि इस प्रसंग के उचित अपनी बात को रखेंगे और इनके बाद अध्यक्ष जो है वो अजीद भाई अपनी बात कहेंगे और हम इस समारो को स्तगित करेंगे नमस्कार समापन्ना अध्यक्ष आदरणिया ठाकवर साहिब सर्वे वडिलो अध्यापक मित्रो बायो अने बेनो वदारे समय ना लेता आज ये समारो छे अढ़ार वर्ष पूरा करिया इतले परिपक्को थावा अगयो छे अने हवे लागे छे के जे आ समारो अनी सरुवात थाई हती ए समारो वेदिया साहिवे जे करी आने एम नी जे सोपन हतु कि जे उजेन मां कल्दा समारो थाई रहो छे ये साथ दिवस ना थाई छे एटले आपडे सरुवात मां एक दिवस हतो एम करता करता अने राज्यकक्षान वातो अने पछी त्रण दिवस ना अतियारो अतिया शोई थाई रहो अने नेशनल लेवल नो करियो छे पन हवे कालीदास ने भूमीका मा आवी गया छे अने यहां जे सत्रो थाई छे मापन कालीदास साथे जुडायेलो छे हम चंद्राचारिया नी साथे आरन भूमी मा ये आपडे खरे-खरा अनुभूती करे रहा छे एटले अवे विचारी सुने एक समय मां के साथ दिवस ना थाई मांटे की जे खासकाई ने पेपर जे तयार थाए छे पेपर तयार करवं माटे छो मैना नी जरु लगबक वचहां बचित शुमीनानी जरुड़्याद पड़ती होई छे अनने पछे आया आपडे 5 मिन के 7 मिन मा ज़्यारे पूरू करवानु थाए तयारे मुजकेली आयोजन करीशु भविश्यमां आने ठसे खर खर आरंग हम चंदरचारिया नी रंग भूमीमा के मारू कारिये छे उत्रधार तरीके नुकारिये छे आने शुत्रधार नुकाम तमें बधा जानो शू के शरुवातमा जाऊ से पछी इंचे अंतमा भरत वाक्यमा आऊ से पछी क प्रोच्छाहंधी आपड़ा आधाकोर साहिब तो मोरेशियस माहता आणे डायरेक्ष हुए अधायरेक्ष हुए अधायर्पोर्ट थी अहिए खेलागे लावेवेशुए पने बाणनी अ शुपुए अधायर बीकष हुए अधायरेक्ष बॉरावेशे बाण मेडसा, छेके डावेअ पण पछे पाच्छू ओडियंस आपने रजिवात करिये तो अने बीजू के कोई पड़ वस्तूने गनाने समझू हुए त्यार आपणी पोतानी मात्रू भासा कई छे तो ए रदाई सुधी आपने पहुंचाड़ी सके छे पछी ए गनानिदे में ते भासामा हुए पण जाते समझवां बाटे आपणी मात्रू भासा थकी आपने आत्म साथ करिशे किये छे तो आ त्रण दिवसना सत्त्रों दर्म्यान लगबग पिस्तालिस्थी उपर आपणा पेपरोर जुथाया छे आने ए सारा सारा पेपरो आप कि सुबेच आसास आते विरमुचु जाइन जाइन जाइतो संस्कृतम जाइतो बाटे आप अबार आटवा सायर मैं निविदन करूंगा अजीत भाई से कि वो पूरे तिन दिन के समारों के बारे में और अपनी अनुभों के बारे में वो कई सालों से इस समारों से आप अब दर्शक भी है एमपरपा के एडिटर है तो मैं दिविदन करूंगा उनसे कि वो अपना कर्ते में प्रदान करें हम चंद्राचारिया हम चंद्राचारिया समारों कि समारूप समारंब में जो विद्वर्जन उपस्थित हुए है इसमें से कहीं कि उपस्थिती तो सुक्स्मरूप से है जैसे कि द्विवेदी जी हमारे हमसे विदा ले चुके हैं मणी बाई प्रजापती जी भी नहीं है बसंद बाई भी नहीं है और स्वरोच कौशल जी भी साइद तो पूरा जो प्रिक्षा गुरूप है वो अलग अलग तरह से सब विद्वान अपनी बात कहके निकल चुके हैं फिर भी यहां जो कुछ जो बैठे हैं विद्वच्च उन्होंने कल भी पहुत अच्छी बात कहीं और आज भी मैं भी थोड़ी बात शेर करना चाहता हूं हम चंद्राचार्य की पावन स्मृति से जुड़े हुए यह हम चंद्रा विद्या यग्न की अंतिमाहुती अर्पित करने के लिए यह समारोह सत्रा आयुजित हुआ है प्रथमतों में यह अंतिमाहुती अर्पित करने का शौभाग्य प्राप्त करने के लिए हम चंद्रा समारोह की प्रबंधन समीति का आबारे हुए कि उन्होंने मुझे इस पावन कारिय के योग्य समझा। प्रबंधन समीति के संयोजक विभाग अध्यक्स प्रोफेसर देवसेंजी मेरे विद्यार्थी ही नहीं है बलकि मेरे प्रिय पूत्र समाल है दिलिभाई मेरे परम्मित्र है विपूल श्राइशाली सपनार मेरे प्रिय विद्यार्थी रहे और निरंजन भाई भी है जो मेरे साथी रहे है हमचंद्राचारिय विश्व विद्यालाई से मेरा 20 साल का विद्यापूत्र संबन रहा है मैं विजीटिंग फैलो के रूप में 17 बार इस केंपस में आया हूँ और अध्यापन कर चुका हूँ कभी कभी तो लगता है कि मैं विद्याद्यगर का नहीं पाटन का निवासी हूँ वेशे पुत्र जहां बसता हो वही हमारी भूमी बन जाती है यह समारो के साथ भी मेरा इतना अपनापन है कि मैं भारत में होता हूँ तो अपने को यहां आने से रोक नहीं पाता अन्हिलवाड पाटन यह तिर्थ भूमी है जहां गुजरात की अस्मिता उद्भूत हुई गुर्जर भूमी की राष्ट्री अस्मिता, संस्कृतिक अस्मिता, धार्मिक अस्मिता, साहित्यकला अस्मिता, एवन गुजराती भाषा की अस्मिता, यह पावन भूमी में उद्वुत हुई है, विक्सित हुई है, विलसित हुई है, यह अस्मिता यग्ण के रुत्वीज है हैं चंद्राचारिय एवं उनका विशाल शिश्य मंडल महराजाद धिराज सिध्राज जैसिह देव उनकी जननी मिनर देवी एवं महराज कुमार पार जैसिह देव रण भूमी को विक्रांट करते थे तो हेम चंद्राचारिय विद्या ग्यान अध्यात्म भूमी को विक्रांट करते थे गुरु शिश्य रुशी राजा का ऐसा सहियो बहुत भाग्य से होता है जैसिह देव जैसा महराजा कदाचित ही होते है राज सत्ता को रुशी सत्ता विद्या शक्ति को अर्चित करने के लिए प्रायोजित करते थे जो एक विद्या ग्रंथ को शित है म्याक्रण को गजारूट शोभा यात्रा आयोजित करते हैं और ग्नान गरिमा ग्नान सत्ता को राज सत्ता से दशांगूल उर्ध्व प्रतिश्चित करते थे राजा रुशी की सेवा अर्चना करने में स्वयों को गरिमा शाली महसूस करते थे पाटन भूमी का यह प्रभाव यह संस्कार है जो हमें वैदिक संस्कृति की रुशी संस्कृति का दर्शन कराता है ऐसा तो क्या था इस भूमी में जो गूरजर अस्मिता की गंगोत्री कहो की यग्य भूमी बन गया महराजास जयसिह देव ने जुनागर एवं मध्य गुजरात में विज़ाई प्राप्त करके गूरजर राजकिय एकात्मता का संगटन किया एवं मालवा विज़ाई करके ब्रुहद गूरजर राजकिय असमिता का विस्तरण किया इस तरह से हम चंद्राचारिय ने गूरजर विद्या गूरजर ग्यान गूरजर कला की असमिता का अंकूरण किया पल्लवन किया और फली करण भी किया इसमें उन्हों ने अपने जैन मुनी को इसमें उन्हों ने अपनी जैन मुद्रा भी अंकित की शैव धर्मी राजा जैसिह देव ने अपने जैन मुनी को पूरी स्वतंत्रता दी की सनमान दिया अभी जो बात हो रही थी शहिष्रूता की तो गुरजर प्रजा में जो परमत शहिष्रूता है खूला पन है अउधार यह है अपने को खूले मन से परिश्कृत करने की जो ततपरता है इसका जैसिह देव महणी अप्रतिक है जैसिह देव ने गुरु के चर्णों में अपने मन की पीड़ा व्यक्त की आप गुजराती लोग हमारे राजा को तो हरा सकते हो पर हमारी विद्या प्रभूता को नहीं आप लोग पढ़ते हो तो हमारे व्यक्रण निया, योग, छंद सब विद्याग्रण तो हमारे है जो आप रटते रहते हैं महराजा जैसिह देव को यह उपालम बहुत चोट कर गया और वह बिंदू से गुजराती विद्यासमिता प्रारंब हुई और आज इसक्षन तक यह यात्रा अस्खलित रूप से चलती रही है हम चंद्राचारिय ने अपने शताधी बलकि सहस्राधी शिश्य मंडल को इस गुर्जर असमिता यग्न में प्रायोजित कर दिया जिसका यसस्वी परिणाम सारा विश्व देख रहा है अचारिय ने स्वयों भी पच्चिस ग्रंथों का निर्मान किया विवीद विद्या साखा को उन्होंने पुष्ट किया व्याकरण, कोश, वनस्पती सास्त्र के निघंटु एवं काविय सास्त्र, महाकाविय, योग आदि सब विद्या को उन्होंने बहुत अच्छी तरह से परिपुष्ट की रामचंद्र गुनचंद्र प्रभृदी पूरे शिश्यगर्ण ने एवं पूरे गुजरात से बुलाए गए सारस्वत जनों ने एक सू योजित सू संकल्पित गनान यग्न शुरू किया एवं गुजरात के सूवर्ण यूग का निर्मान किया हम चंद्राचारिय एवं जैसिह देवद्वारा प्रारं यह गनान यग्य का यह 19 वहम चंद्राचारिय समारों नया सोपाने इस विश्व विद्यालई में नामा भीदान से लेकर जो जो विद्या प्रवुरुत्ती हो रही है इसका संपूठ है यह ज्ञानि यज्या भारतिय विद्या संस्कूरुत विभाग प्राकूरुत शोद अध्ययन भवन और यहां की जो मैनिस्क्रिप्ट लाइब्रेरी है यह संस्थान त्रय जो है यह इसकी जड़ में है इसी तरह से हेम प्रपा, हेम चंद्र समारुह और समारुह के अंतरगा उद्घाटन समारं में भी जो की नोट अड्रेस चावी रूप जो व्याख्यान है नांदी साहब की पूणियस्मृती रूप व्याख्यान माला में रभुनाथ जी का प्राकुरुत भाषा कथा सुंसार का विशय वो सर्वेक्षा अनात्मक व्याख्यान था प्रोफेसर मणी भाई व्याख्यान माला ने मेरे सुहुरुद एवं संस्कृत विद्या के महनियत अपस्वी प्रोफेसर वसंतवाई का अपने जीवन के मिशन रूप शाकुन तलम की पाठ समिक्षा के अध्यापी नविंतम निश्कर्स प्रस्तुत करते व्याख्यान में य इस व्याख्यान में जो चर्चा हुई और आपने और अंग्रेजी के जो विद्वान है उन्होंने एक नई दुरुष्टी से शक्स्पियर को केंदर में रखे जो बात कही तो इससे एक अलग डाइमेंशन एक नया परिमान भी ये व्याख्यान को समझने के लिए हमको मिला इस तरह से इस समारूह में प्रस्तुत किये गए शोद पत्रों का चायन रूप हेंप्रपा का नवंपुष्प भी एक उपलग दी है मैं भी इससे जुड़ा हुआ हूँ नान्दी साहब एवं मनी भाई के व्याख्यान माला भी गरंथ के रूप में संचीत की गई है वो भी बहुत अच्छी बात है तीन दिन के यह समारूह में धाईसों से अधिक अधिक रसिक जनों उपस्थित रहे है पांच सत्रों में करीब 40 अभ्यास प्रस्तुत किये गए मैं इस बारे में यह भी मैं हम प्रापा को देख रहा था पेतल महम यहां बैठी है वो उन्होंने प्राचिन संस्कृत के राज नितिकार काउटिल लिया एवाम अधुनिक मैक्ले मैक्विल्यन का जो राजा और प्रिंस का जो एकिया है तो ऐसे जो पेपर है वो सेतु तभी एक नया परिमान हमें मिलेगा और संस्कृत को देखने के की भी एक नई दुरुष्टी हमें मिल सकते हैं इस समारो में गुजरात साहित्य अकादमी के अध्यक्ष विश्णुबाई महत्मा गांधी विद्यापिटकासी से प्रभुनात जी जोद्पूर से संस्कृत विद्यक्ष स्वरोज जी सरदार पटेल उनिवर्सिटी से मेरे परम मित्र और साथी निरंजन भाई सौमया कॉलेज से नम्रता जी यह सब लोग यहां आए और ऐसा लगा कि अलग-अलग उनिवर्सिटी से मयूरी भाटिया गुजरात उनिवर्सिटी से आए महेंद्र भाई स्वामनाथ उनिवर्सिटी से आए कच्छ उनिवर्सिटी के विवागाद्यक्स कश्य त्रिवेदी जी आए गुरु गोविंद उनिवर्सिटी से सवराष्ट उनिवर्सिटी से सरदार पटेल उनिवर्सिटी से उत्तर गुजरात उनिवर्सिटी से विद् मेरे लिए ज्यान की परिणाथी प्रेम्म कुटी है though जब फ्रेम्म में फलित होता है तब ही वो कुरुदार्थ होता हीagt इसा ही कर्तव्य के विश्य में भी है प्रेम अस्तित्व की हमादे चैतन्य चक्र की नाथी है ज्ञान कर्तव्य आधी के आधी वो उस चक्र के आरे हैं उनकी परिणती स्नेह और प्रेम में होती है इसलिए ग्नान में पार गामिता तभी संबव होती है जब ग्यान की फलसुरुती स्नेह या प्रेम में होती है धाई अच्छर प्रेम के जो पंक्ति हुई है वो बहुत मार्मिक है और सच्ची है ग्यान प्रेम में परिणत होगा तभी उनकी फलसुरुती हो सकती है हमारे सब के बीच में ये ग्यान है वो परसपर के प्रेम में, स्नेह में वह फलित हो जाए, ऐसी में प्रार्थना करता हूँ प्रेम से सब खीचे आ जाते हैं, मैं भी इसी लिए आ जाता हैं। आप सब प्रेम से ही हमचंद्राचारिय के, राठवा साहब के, दिलिभ भाई के एवं सुंस्कृत विद्या के प्रती प्रेम से बंदे होने के कारण ही इतने कॉष्ट उठा कर इस ग्यान में सम्मिलित होने के लिए आए हैं। मैं एक यह भी बात करना जाता हूं कि दिलिभ भाई ने जो संकल्प लिया कि वेदिया साहब की भी व्याख्यान माला होनी चाहिए और हम वो करेंगे तो यह व्याख्यान माला भी अगर जुड़ जाएगी तो ग्यान का और एक विस्तरण हो जाएगा। तो इस तरह से मुझे आप समने बूलाया। इतना प्यार दिया है कि मैं गदगद हो जाता हूं। और मेरा यही स्वबा हो रहा है कि प्यार से मैं बंदा होता हूं। ग्यान तो जो कुछ पढ़ा है मगर फल सुरुती है। राठ्वा जी को मेरे कुत्र के समन में ने कहा है। एक अंगत्स मरण में आपको कहूंगा। यह मेरे जीवन के कैमरा में है। कि गत्साल में आया था। तो दिवसींजी ने कहा कि मैं मिलना चाहता हूं। मैं हमेसा सोचता हूं कि इतनी दूर से पाटन से यहां तक आये मुष्किल से। वो ठीक नहीं है। मैंने कहा कि हम फोन से बात कर लेते हैं। आपको यह कस्ट उठाने की ज़रत नहीं। यहां एक जो है वो भी आया था। और अजीत और तो उन्होंने भी मैंने ना कहा कि नहीं इतनी तकलिफ नहीं उठानी जाए। तो बाद में वो तो मुझे कहें बिना आ गए। मुझे मालूम नहीं था। में पीछे गाया था वहां हमारा बोजन का प्रवंध था कि आप बहुत दिनों से आये हैं तो साथ में बोजन करेंगे। राठवा साब आये तो घरबंध था। बाद में उन्होंने मेरे प्रिय विद्या थी प्रितेश शुकल को फोन किया। उन्होंने का कि वो तो रात को चलने के लिए जाते हैं महादेव के मंदिर था। तो वो वहां गए और वहां भी मैं नहीं मिला तो वह आके बेखने हम बहुत देर से बात करके 2 गंटे के बाद आए ह। वहा महारा जो जूँलहे सुपर बेट़ रहा। बाद में मैंने देखा कि कोई बैठा है, जैई स्री ने मैंने कहा कि कोई बैठा है, और खोला तो वो राठवाजी थी, मैंने कहा कि आपको मुझे कहना चाहिए था, उन्होंने कहा कि मैं कहता तो आप ना कहता है, और आप ना कहता है तो मैं आ नहीं सकता था, इसलिए मैं नह यह जो प्रिती है वो प्रिती को मेरे जीवन के के अंदर में रखी है और यही मेरे गुनान की फलसुती अवार अजीद भाई का विश्वशान्ती का एक ही तो मार्ग है प्रेम और सारी समश्याओं का समाधान भी ग्ञाद से बदा हुआ प्रेम है बड़ी अपनी मार्मिक भाषा में अजीद भाई ने पूरे समारो का प्योड़ा भी दिया मेरा दाईत्वर अभार विधी का है मैं सबसे पहले इन व्यक्ति का भार अदा करना चाहता हूँ जो कभी पाटन में आये और यूनिवर्सिटी में घुमे अपने हिसाब से सारे विभागों का ब्योड़ा किया और हमारे विभाग में आके पांच लाग का चेक थमादिया वो थे चितेंद्रिका थे आपको ये लगा होगा कि ये कोई बड़े इंडस्टियालिस्ट होंगे वो नहीं थे वो मंदीर में पुजारी थे अमेरिका में थे लेकिन मंदीर में पुजा ही करते थे और उन्होंने ये सोचा हमने कहा कि ये हमारा ग्रांटे डिपार्टमेंट है हम ऐसे धन्राशी नहीं ले सकते हैं तो फिर भी उन्हें बोला कि कुछ आउजन करो तुम फिर हमने ये सोचा कि हमारे संस्कित में जो बच्चे आते हैं इनकी सबसे बड़ी विरंबना इनकी आतिक संकट होता है तो हमने ये दई किया कि जो बच्चे प्रसम और दिवितिय का नंबर पे आये इनको इन धन्राशी से जो भी रून आता है उससे कुछ न कुछ फेलोसिप दी जाए तो पिछले पांस सालों से हम ये फेलोसिप इसी दिन देते हैं कि ये मैसेज दूर तक जाए और गांधी साब का जो दान है वो भी हमें साल ठक लगे इससे अच्छी एक और भी बात है वो साल में एक बार पाटन आते हैं और आने से बार हमें को पहले फोन करते हैं उनकी वही अपेक्षा होती है हम इनके साथ होटल में खाना खाए फिर वो चले जाते है कुछ इनको दूसरी बात भी नहीं होती बस हम इनके साथ खाना खाते है बरसों से हमारा ये क्रम है वो पैसा भी वह देते हैं, कभी हमको देने नहीं देते, लेकिन ऐसे भी इंसान होते हैं, बस इनका लगावे हैं कि मैं पार्टन का था, भल मैं विदेश में विशाब में बंबे में भी रहता हूं, लेकिन पार्टन मेरा गाओं है, तो ऐसी पृति करने वाले लोग भी पार्ट दूसरे हम आभार मानेंगे इन दो परिवालों का जिसने हमें व्यक्ष्यान माला के लिए धन राशी दी है प्रफेसर मनी भाई प्रजापती कई सालों से पिछले सत्रा सालों से इनकी अठार्मी व्यक्ष्यान माला थी ये इन्होंने परंपरा शुरू करवाई कि भी ऐसा भी पहले ये व्यक्ष्यान क्लास में हो जाता था लेकिन फिर हमने पिछले पांच से सालों से इनको हम समालों का हिस्सा बना लिया क्यों?